हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन. इस क्वेश्चन में हमें एफ एक्स और जी एक्स दो फंक्शन दिए हैं जो कि आर से आर डिफाइन किए गए हैं और यहाँ पर हमें एक रिलेशन दिया है। देखिए क्या रिलेशन दिया है, f x plus f double dash x इसके इक्वल दिया है। देखिए माइनस एक्स टाइम्स क्या दिया, g x into f dash x के इक्वल दिया है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर साथ में एक और रिलेशन दिया है कि जी एक्स कैसा है, ऑलवेज पॉजिटिव है, ठीक है। G x is greater than zero for all x belongs to क्या है, रियल के लिए, ठीक है। और यहाँ पर हमें एक फंक्शन दिया f two x plus f double f dash x का होल स्क्वायर। हमें क्या करना है, इसका नेचर बताना है, तो इसको लेट मान लीजिए, लेट लेट एच एक्स के इक्वल एज्यूम कर लीजिए। देखिए एच एक्स क्या दिया है हमें, f two x, f two x plus क्या दिया है, एफ डैश एक्स का होल स्क्वायर दिया है, ठीक है। चलिए अब क्या करते हैं, इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो दिस इम्प्लाइज देखिए यहाँ से एच डैश एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, two f x f dash x, twice of f x f dash x, ठीक है, प्लस ये किसके इक्वल हो जाएगा, twice of f dash x into f double dash x के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ से two times f dash x क्या करते हैं, कॉमन लेते हैं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, देखिए f x, f x plus क्या आ जाएगा, एफ डबल डैश एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए f x plus f double dash x का वैल्यू किसके इक्वल दिया है, minus sorry f x plus f double dash x जो है इसका वैल्यू किसके इक्वल दिया है, क्वेश्चन में ही दिया है, minus of x g x, x minus of x g x और एफ डैश एक्स के क्या दिया, इक्वल दिया, ठीक है। क्लियरली देखिए वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा, minus two times of f dash x का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा, इन, इन, इंटू क्या हो जाएगा आपका ये minus of two, two times of minus f dash x का होल स्क्वायर इंटू हो जाएगा एक्स जी एक्स हो जाएगा, ठीक है। दिस इम्प्लाइज देखिए यहाँ से जो एच डैश एक्स है इसका वैल्यू क्या आ रहा है, minus of two x f dash x का whole square, f dash x का होल स्क्वायर और इंटू क्या हो जाएगा, जी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या दिया है, जी एक्स कैसा है, पॉजिटिव है, ये क्वांटिटी ऑलवेज पॉजिटिव है, एफ डैश एक्स का होल स्क्वायर ये क्वांटिटी क्या है, ऑलवेज पॉजिटिव है, माइनस टू माइनस टू क्या है, नेगेटिव है, और एक्स जो है कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए पहले पुट करते हैं, पुट कर देते हैं एच डैश एक्स को हम क्या करते हैं, जीरो के इक्वल पुट कर देते हैं, ठीक है। एच डैश एक्स को जीरो के इक्वल पुट करेंगे तो दिस इंप्लाइज ओनली क्या आ जाएगा यहाँ से, एक्स इक्वल टू जीरो जो है ओनली क्रिटिकल पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, जी अब हम क्या करते हैं, जीरो के राइट राइट नेबरहुड पर एच डैश एक्स का वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए जीरो के राइट नेबरहुड के करस्पॉन्डिंग जो एच डैश एक्स होगा इसका वैल्यू किसके इक्वल होगा, एच डैश जीरो प्लस, ठीक है। अगर यहाँ पे जीरो से जस्ट थोड़ी सी बड़ी वैल्यू रखेंगे तो एच डैश जीरो प्लस का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब क्या करते हैं, जीरो के लेफ्ट नेबरहुड के करस्पॉन्डिंग एच डैश एक्स का वैल्यू निकालते हैं, यानी एच डैश जीरो माइनस का वैल्यू निकालते हैं। जीरो से कोई छोटा नंबर रखेंगे तो नेगेटिव नेगेटिव मिलके क्या बन जाएगा आपका, पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है। चलिए अब ज़ीरो पर जो है लेफ़्ट से राइट जाने पर साइन कैसे चेंज हो रहा है, देखिए प्लस से माइनस साइन चेंज हो रहा है। देखिए ज़ीरो के लेफ़्ट है लेबर नेबरहुड पर पॉजिटिव साइन है और ज़ीरो के राइट नेबरहुड पर कैसा साइन है, नेगेटिव साइन है, ठीक है। तो ज़ीरो के नेबर नेबरहुड पर लेफ़्ट से राइट जाने पर एच डैश एक्स का कैसे साइन चेंज हो रहा है, प्लस से माइनस साइन चेंज हो रहा है। तो दिस इम्प्लाइज यहाँ से क्लियरली क्या हो जाएगा, H S H x has क्या हो जाएगा, लोकल मैक्सिमम, एच एक्स क्या हो जाएगा, लोकल मैक्सिमम हो जाएगा, लोकल मैक्सिमा हो जाएगा। कहाँ पर हो जाएगा, at x equal to zero. Clearly यहाँ से क्या हो जाएगा, option one is the right option. I hope you understood it well. Thank you.